अब तक magnus carlsen को सीरियस टूर्नामेंट में केवल दो इंडियन ने हराया था, विश्वनाथन आनंद या फिर एक आध बार हरिकृष्णा ने। मगर हाल ही में 16 साल के praggnanandhaa ने ब्लैक पीसेस से carlsen को हराया और इस पे उनको काफी तारीफ भी मिली। इवन ट्विटर पर सचिन ने भी इस पे ट्वीट किया, जो टाइम से टैक्स दे रहे होंगे। तो बहरहाल गेम की शुरुआत D four knight F six और हमारे पास एक सिमेट्रिकल ओपनिंग देखने को मिलती है, जहां पर व्हाइट सेंटर में कैप्चर करेगा, फिर खेलेगा बिशप बी फाइव और नाइट ई फाइव। तो यहाँ वही होता है जैसा प्लान था व्हाइट का। यहाँ पर carlsen जनरली खेलते हैं नाइट कैप्चर्स पॉन, मगर इस गेम में वो ट्राई करते हैं E captures D four, bishop D six और दोनों प्लेयर कैसल करते हैं। अब आप अगर पोजीशन देखेंगे तो पोजीशन काफी इक्वल है, बस व्हाइट के पास डिसाइड करना है कि वो किस तरफ अटैक करेगा। अब यहाँ पे व्हाइट का थ्रेट है इस पॉन को विन करने का, इसीलिए रुक C eight, bishop F four और रुक ई एट। यहाँ पर खेला जाता है रुक सी वन और एक गेम है डेटाबेस में विदित और अनीश के बीच में, जहां पर खेला गया था रुक ई सिक्स, मगर यहाँ पर praggnanandhaa वेल प्रिपेयर्ड है, वो खेलते हैं engine's top recommendation queen B six, bishop captures knight. यहाँ पर carlsen अपना बिशप पेयर देकर इस सी सिक्स वीकनेस को अटैक करेंगे। वो रुक ई थ्री और रुक सी थ्री भी खेल सकते हैं। पहले knight A four, queen E six और rook C three, knight E four, F three, जो कि इतना प्रिसाइज नहीं था। एफ थ्री मेरे हिसाब से पोजीशन खराब करता है। यहाँ पर आपको खेलना चाहिए रुक एफ थ्री या फिर एफ सिक्स वगैरह, रुक एफ थ्री खेलना चाहिए, एफ सिक्स तो ब्लैक खेलेगा, मगर हमारे गेम में खेला जाता है एफ थ्री और इसी के साथ आप देखेंगे धीरे धीरे ब्लैक की पोजीशन बेटर होने लगी। अब यहाँ पर बिशप एच टू इसलिए खेला गया कि जब हम लोग ये नाइट हटाएं तो ये बिशप हैंगिंग ना रहे। यहाँ पर carlsen ने ग्रीडी वीडी की तरह एक पॉन कैप्चर किया जो कि ब्लंडर था, क्योंकि यहाँ पर आप देखेंगे नाइट एफ फोर बहरहाल खेला जाता है गेम में, मगर यहाँ पर विनिंग मूव था बिशप कैप्चर्स एच टू चेक। क्यों? क्योंकि यहाँ पर नाइट एफ फोर अब काफी स्ट्रांग है। अब देखिए आप यहाँ पर क्या ही खेलेंगे, यहाँ पर बेस्ट मूव है नाइट ई फाइव, लेकिन उसके बाद यहाँ पर सब कुछ कैप्चर कैप्चर होने के बाद आप देखेंगे जो हमारे पास एंड गेम बचता है वहां पर रुक डी टू इस पॉन को अटैक करते हुए यहाँ पर आप इसको डिफेंड करेंगे, लेकिन सिंपली यहाँ पर आएगा नाइट ई सिक्स और इसको आप बचा नहीं सकते और ये पॉन काफी स्ट्रांग है और ब्लैक जीत जाएगा। मगर ये काफी लॉन्ग कैलकुलेशन थी और रैपिड में इतना टाइम नहीं होता प्लेयर के पास, इसीलिए हमारे गेम में खेला जाता है नाइट एफ फोर। अब देखिए carlsen ड्राइवर सीट पर आ चुके हैं, नाइट ई फाइव और यहाँ पर सब कुछ कैप्चर होने के बाद आप देखेंगे जो अब हमारे पास एंड गेम है वो क्वीन और माइनर पीसेस का है, जहां पर ब्लैक के पास एक स्ट्रॉन्ग पास्ट पॉन है सेंटर में और यहाँ पर carlsen पॉन अप है। ये आप देख सकते हैं ये दो पॉन अप है और carlsen इस वीकनेस को भी अटैक करने वाले हैं ए सेवन की। B three, queen C six, queen D two तैयारी करते हुए क्वीन ए फाइव की।
यहाँ पर खेला जाता है queen A five, queen C one और क्वीन कैप्चर्स ए सेवन के बाद आप देखेंगे तो carlsen दो पॉन अप है क्वीन साइड पर। बस जो कॉम्पेंसेशन है ब्लैक के पास वो है ये स्ट्रॉन्ग पॉन और ये स्टक किंग, ये किंग थोड़ा सा फंसा हुआ है, मगर यही काफी इंपॉर्टेंट होगा क्योंकि चेकमेट बड़ा थ्रेट होता है मटेरियल से। यहाँ पर क्वीन ई थ्री इस पॉन को प्रोटेक्ट करते हुए और carlsen से लास्ट ब्लंडर होता है नाइट सी थ्री। आइडिया ये है कि आप कैप्चर नहीं कर सकते, आपकी क्वीन हैंगिंग है, मगर यहाँ पर कैप्चर करने की जरूरत ही नहीं है। गेम में खेला जाता है knight F four, knight D one, क्योंकि हम लोग थ्रेट कर रहे थे कैप्चर करने का। क्वीन डी टू चेकमेट है यहाँ पर। अब आप फोर्स्ड हैं, आपको खेलना पड़ेगा नाइट एफ टू, लेकिन नाइट ई टू। अब देखिए ये पॉइंट डिफेंडेड है, अगले मूव में यहाँ पर क्वीन जी वन मेट आ सकता है, इसीलिए एच फोर किंग के लिए जगह बनाते हुए queen E one, queen D seven और नाइट कैप्चर्स जी थ्री। अब आप इसको कैप्चर नहीं कर सकते क्योंकि queen capture C five check और आप कहीं भी जाएंगे तो bishop F five check queen win कर जाता है। इसलिए यहाँ पर नाइट कैप्चर जी थ्री के बाद queen capture D four, knight F one check और यहाँ पर knight E three, queen B two और यहाँ पर फिनिशिंग मूव आता है बिशप सी टू। कमाल का मूव, इस क्वीन को इस नाइट से हटाते हुए। अब ये नाइट अगर कहीं हटती है तो यहाँ पर सिंपली आप मेट हो जाएंगे क्योंकि यहाँ पर हमारे पास है क्वीन एच वन, किंग जी थ्री, यहाँ पर क्वीन कैप्चर्स जी टू, यहाँ आप जाएंगे तो final touch knight D five mate. इसीलिए यहाँ पर रिजाइन कर दिया carlsen ने बिशप सी टू के बाद और कमाल की विक्ट्री थी praggnanandhaa की। आशा करता हूँ आपको वीडियो अच्छा लगा होगा। अच्छा लगा तो आप कमेंट सेक्शन में बताइए और ऐसी वीडियोस देखने के लिए आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं।